नमस्कार, आज हम तहरी बनाएँगे। उसके लिए हमने कुछ सब्ज़ियाँ ली हुई है। दो आलू हमने लिए हैं, थोड़ी सी गोभी ली है और ये हरी मटर है और ये हमने सोयाबीन के चंक्स लिए हैं। इसको हमने आधा घंटे पहले जो है सोख करके रखा था। इसको, इसका पानी पूरा निचोड़ दिया है। थोड़ा बहुत पानी और है, इसको भी निचोड़ करके निकाल लेते हैं। ये हमने दो प्याज लिया है। ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट है। इसकी जगह जो है क्रश करके भी आप ले सकते हैं। ये कुछ खड़े मसाले हैं, तेज़ पत्ता है, दालचीनी है, तीन चार लौंग है, पाँच छः काली मिर्च है, थोड़ी सी जीरा है और ये जायफल है थोड़ा सा, जायफल का टुकड़े हैं थोड़े से। ये एक बड़ा चम्मच हम इसमें जो कुकर में घी डाल देते हैं। आज हम जो है कुकर में तहरी बनाएँगे। इसमें सबसे पहले हम तेज़ पत्ता डाल देते हैं और बाकी के सारे खड़े मसाले डाल देंगे। ये हमने एक जो है मोटी वाली इलायची ली, इसको हम तोड़ के तब डालेंगे। बाकी के सारे हमने खड़े मसाले डाल दिए हैं। अब जो मसाले हमारे जो है, जो चटकने लगे हैं, इसमें हमने जो प्याज हमने काट के लिया था उसको डाल दिया है। थोड़ा सा प्याज का कलर जो है चेंज हो जाएगा, थोड़ा सा गुलाबी हो जाएगा। उसके बाद इसमें हम जो है पेस्ट डाल देंगे, लहसुन, हरी मिर्च और अदरक का। ये एक बड़ा जो है चम्मच हमने इस पेस्ट डाल दिया है। इसको इसी के साथ जो है थोड़ा भून लेंगे, मसाले हमारे पक जाएँगे। ये प्याज हमारे अच्छे से जो है पक गई है। अब इसमें हम जो सबसे पहले हरी मटर डाल देंगे और बाकी की भी सारी सब्ज़ियाँ, आलू, गोभी और ये जो सोया चंक्स है इसको भी डाल देंगे। डाल करके एक बार अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अब ये थोड़ी सी हल्दी हमने डाल दी हाफ़ टेबल स्पून और स्वाद के अनुसार हम दो टेबल स्पून इसमें नमक डाल दे रहे हैं। फिर से एक बार इसको जो है मिक्स कर लेंगे और मिक्स करके हम थोड़ी देर इसको जो है पकने देंगे। इसका जो है, जो कुकर का थोड़ा ढक्कन ऊपर से लगा के तब इसको हम पकाएंगे दो मिनट के लिए। जब थोड़ी हमारी सब्ज़ियाँ जो है भुन जाएंगी अच्छे से, उसके बाद फिर इसमें हम चावल डालेंगे। ये देखिए हमारी जो है सब्ज़ियाँ जो अच्छे से जो कुक हो गई हैं। गैस की फ्लेम को हमने जो है मीडियम रखा हुआ है। ये सब्ज़ी देखिए हमारी अच्छे से भुन गई है। अभी इसमें हम जो है चावल डालेंगे। ये हमने बासमती चावल लिया है, इंडिया इंडिया गेट का मीडियम वाला चावल है। ये बहुत ज़्यादा लंबे चावल नहीं है। इसको हमने आधे घंटे पहले सोख करके रखा था। अब चावल को जो है सब सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
बहुत खिले खिले से ये हमारे जो है तहरी बन के तैयार होगी। हाफ़ टेबल स्पून इसमें हमने जो है गरम मसाला डाल दिया है। जैसे आज हम जो है बना रहे हैं तहरी, इस तरह से अगर आप बनाएँगे तो बिल्कुल खली, खिली खिली हमारी जो है जो तहरी बनेगी, चावल के एक एक दाना जो है अलग जो है आपको दिखाई पड़ेगा कि हमने ये तहरी कैसे बनाई है। इस जो है ट्रिक से अगर आप तहरी बनाएँगे तो बहुत बढ़िया तहरी बन के तैयार होएगी। अब इसमें हम जो पानी डाल देंगे, पानी हम इतना डालेंगे कि चावल के बस थोड़ा सा ऊपर रहेगा, बहुत ज़्यादा पानी इसमें नहीं डालेंगे क्योंकि हमारे जो फूले हुए चावल हैं ये। और जो है कुकर का ढक्कन अभी हम नहीं लगाएँगे, इसको एक बार हम जो है मिक्स कर लेते हैं। जब हमारे जो है पानी उबलने लगेगा तब हम इसका ढक्कन लगाएँगे। इस तरह से जो है हम जब तहरी बनाते हैं तो चावल बहुत खिले खिले से जो है दिखते हैं। अब ये देखिए हमारा जो है चावल में उबाल आ गया। अब हम इसका जो है ढक्कन लगाएँगे और बस एक सीटी आने तक हम इसको पकाएँगे और गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। जब तक हमारी जो है तहरी तैयार होती है हम दही का रायता बना लेते हैं। वेजिटेबल रायता है ये। इसमें हमने टमाटर, खीरा और प्याज काट करके लिया है रायता बनाने के लिए। पहले हम दही दही को अच्छे से जो है फेंट लेते हैं। ये हमारी जो है घर की जमाई हुई दही है, ये हम इसमें डाल देते हैं। थोड़ी सी धनिया इसमें डाल दे रहे हैं। धनिया डाल करके इसको जो मिक्स कर लेते हैं। इसमें हम काला नमक, थोड़ा सा सादा नमक और जो भुना जीरा डाल देंगे और थोड़ी सी लाल मिर्च डाल करके हम रायता तैयार कर लेते हैं।
तो क्या खाओगे? तो क्या खाओगे? पिज्जा खाओगे?
ये हमने काला नमक डाल दिया, थोड़ा सा सादा नमक और थोड़ा सा भुना जीरे का पाउडर है और थोड़ी सी लाल मिर्च हम ऊपर से डाल देंगे। ये हमारा रायता बन करके तैयार हो गया है। थोड़ी सी हमने हरी धनिया इसमें डाल दी है। अब हम अपने जो तहरी को चेक कर लेते हैं। ये Vegetable pulao भी है। अभी हम आपको दिखाएँगे, देखिए कितना खिला खिला हमारा जो है ये चावल बन के तैयार हुआ है। थोड़ा सा हम इसमें ऊपर से घी डाल देते हैं क्योंकि तहरी तो बिना घी की अच्छी नहीं लगती है। अब हम एक बार आराम से धीरे से जो है जो तहरी को हिला लेते चला देते हैं। थोड़ा घी मिक्स हो जाएगा इसमें। फिर हम आपको जो है सर्व करके दिखाते हैं कि कितनी खिली खिली हमारी जो यह तहरी बन के तैयार हुई है। अब जाड़ों के मौसम में बहुत अच्छी सब्जियाँ आती हैं मार्केट में और ये जो है मटर वाला पुलाव हमारा बन के तैयार हो गया है। ये हम, ये देखिए हम आपको जो सर्व करके दिखाते हैं कि एक एक चावल जो हमारी तहरी का अलग है।
मेरी इस जो है ट्रिक से अगर आप तहरी बनाएँगे तो बहुत ही बढ़िया तहरी बन के तैयार होगी। अब हम दही के रायते के साथ जो है तहरी को सर्व करते हैं। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करने के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करके बताएँ कि ये तहरी की रेसिपी आपको कैसी लगी है। मेरा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। ये हमने दही के साथ जो है तहरी सर्व करी है। ये देखिए, हम आपको पास से दिखाते हैं कि कितनी बढ़िया ये तहरी बन कर के तैयार हुई है। ऊपर से हमने थोड़ी सी इसमें जो है हरी धनिया डाल दी है।